Hello friends, welcome to food junction by Neha. आज की रेसिपी में हम बनाएंगे कॉर्न सूप, जो बच्चों क्या बड़ों सभी को बहुत पसंद आता है और इसे बनाना भी बहुत इजी है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे आधा कप कॉर्न और इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। अब हम एक पैन लेंगे और उसमें हम ऐड करेंगे तीन कप पानी और इसकी गैस ऑन कर देंगे। पानी के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक कप कॉर्न। तो आज हम एक कप कॉर्न का सूप बना रहे हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हरी प्याज कटी हुई और थोड़ी सी गाजर, जिसको मैंने पहले से कट करा हुआ था। अब ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी काली मिर्च। सूप को थोड़ा सा मीठा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच चीनी, क्योंकि कॉर्न सूप हल्का सा स्वीट टच में होता है। और अब इसमें ऐड करेंगे जो हमने कॉर्न का पेस्ट करा था। तो हम इसको छान के यूज़ करेंगे ताकि जो इसमें जो ग्रैनुअल्स रह गए होंगे वो हमारे सूप में ऐड ना हो। सब चीज़ें ऐड करने के बाद हम इनको हल्का सा मिक्स कर लेंगे और इसको उबाल आने देंगे। आप देखेंगे जैसे ही इसमें उबाल आने लगे हैं, इसमें झाग आने शुरू हो गए हैं। तो अब हम इन झागों को निकाल देंगे। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अब बारी है इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड करने की। तो यहाँ हम इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। तो इसके लिए यहाँ हम दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लेंगे और उसको नॉर्मल वाटर में घोल लेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा कर कर हम ऐड करेंगे। कॉर्नफ्लोर ज़्यादा ऐड नहीं करना है क्योंकि वो रखने के बाद गाढ़ा हो जाता है। और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा मक्खन। मक्खन सूप को बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है, तो आप ये बिल्कुल स्किप मत करिएगा। मक्खन डालकर हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। और अब बारी है इसे सर्व करने की। तो देखिए, लग रहा है ना ये कितना स्वादिष्ट। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट कर कर मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.